हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं? चलिए आज फिर हम मेंसुरेशन का लास्ट टॉपिक स्टार्ट करते हैं। जो आपका अब तक पढ़ा है वो उसके अंदर सारे मिक्स क्वेश्चंस हैं। केवल आज हम क्वेश्चंस लेंगे, उससे पहले थोड़ा सा पिछले क्वेश्चंस जो हमने कराए थे उनके बारे में एक आइडिया दे देते हैं। देखिए बच्चों, आप इससे पहले बेलन, शंकु, गोला तथा अर्धगोला यानी कि cylinder, cone, sphere and hemisphere, इनके बारे में पढ़ चुके हैं। इसमें अब तक इंडिविजुअल पढ़ा है हमने। अब हम इनके आपस में रिलेशन या फिगर में दो आकृति एक साथ जुड़ जाना या तीन आकृति एक साथ जुड़ जाना, उससे संबंधित क्वेश्चन करेंगे, या किसी आकृति को दूसरे रूप में बदल देना। बच्चों फॉर्मूला आपके सबके याद होंगे, अगर नहीं है तो एक बार उन्हें रिमाइंड भी करें और प्रैक्टिस करते हैं। लिख लिख के जितने क्वेश्चन के अंदर फॉर्मूले यूज करोगे उतनी जल्दी आपके ये याद होंगे। ठीक है, चलो आज क्वेश्चन लेते हैं। देख क्वेश्चन नंबर वन, इसने कहा दो ठोस लंबवृत्तीय शंकु समान ऊंचाई है। अगर हम दो शंकु बना दें तो इनकी ऊंचाई समान है, लेकिन हम इनकी त्रिज्याओं में अंतर कर सकते हैं। कि दोनों की ऊंचाइयां समान है, एच है, लेकिन दोनों की त्रिज्याओं में अंतर है। अगर हमने इसकी त्रिज्या आर वन लिया है क्योंकि पहला शंकु है और इसकी त्रिज्या are to है, तो उनके आधारों की त्रिज्याएं आर वन और are to है। तो जो पहला शंकु है उसकी त्रिज्या आर वन और दूसरा शंकु उसकी त्रिज्या are to है। उन्हें गलाकर समान ऊंचाई का, अब उन्हें क्या करा, हम दोनों शंकुओं को एक साथ इकट्ठा करेंगे और मेल्ट कर देंगे, उन्हें गला देंगे, और इसी ऊंचाई का, इन दोनों को गलाने के बाद इसी ऊंचाई का एक नया शंकु बना देते हैं। अब ऊंचाई तो उसकी भी समान रखनी है, सॉरी बेलन बनाना है, बेलन, इसी ऊंचाई का एक बेलन बनाना है बेटा।
ये इस तरीके से उसी ऊंचाई का, यानी बेलन की ऊंचाई भी शंकुओं के ऊंचाई के समान है, तो उन्हें गलाकर समान ऊंचाई के एक बेलन के रूप में परिवर्तित किया जाता है। तो सिद्ध कीजिए कि बेलन के आधार की त्रिज्या, हमने इसको आर मान लिया कैपिटल, उसकी जो वैल्यू आएगी वो आएगी R one square plus R two square upon three का होल अंडर रूट। ये हमें सिद्ध करना बेटा। देखिए कैसे सोल्व करेंगे। चूंकि दोनों शंकुओं की ऊंचाई समान, यानी कि एच मान रखा हमने है, तो दोनों शंकुओं की ऊंचाई समान यानी एच है, इसलिए पहले शंकु का आयतन, देखिए बेटा फॉर्मूला होता है, हाँ वेरी गुड, आपने बता दिया पहले ही कि one upon three pi R square H, लेकिन हमने कहा कि पहले शंकु की त्रिज्या आर वन है तो त्रिज्या लगा देना यहाँ one upon three pi R one square H. इसी प्रकार जो दूसरा शंकु है इसके आयतन में, क्योंकि ऊंचाई तो समान है, त्रिज्या का अंतर है, तो one upon three pi R two square H. Unit जो अगर गिवन होती तो ये पावर में आ जाती क्यूबिक यूनिट यानी घन इकाई, ठीक है। अब ये कह रहा है कि इनको गलाकर एक बेलन बनाया गया है और बेलन के आधार की त्रिज्या कैपिटल हमने आर मान ली। जो सिलेंडर है, बेलन है, उसके आधार की त्रिज्या क्योंकि उसी ऊंचाई का कहा है, जितना ऊंचाई का शंकु है उतनी ऊंचाई का हमें बेलन बनाना है, तो इसलिए बेलन का आयतन बराबर पाई आर स्क्वायर एच, क्योंकि ऊंचाई यहां भी समान है। तो प्रश्नानुसार यानी अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, कि क्वेश्चन क्या कह रहा है कि जब दो शंकुओं को गलाकर एक बेलन बनाया है तो बेलन का आयतन बराबर दोनों शंकुओं का आयतन। बेलन का आयतन बराबर दोनों शंकुओं का कुल आयतन। कुल का मतलब क्या है कि इनको आपस में जोड़ देंगे, कि जो दो शंकु हमारे पास अलग-अलग थे उनके आयतनों को जोड़ देंगे। जैसे ये था एक का, एक का ये था, तो one by three pi R one square H plus one by three pi R two square H, और यहाँ था ये बेलन का pi capital R square H. देखो बच्चों पाई और एच दोनों में तो कॉमन आ जाएगा, इधर भी पाई और एच, पाई कांस्टेंट है और एच दोनों की समान ऊंचाई है, और एक बटे तीन भी कॉमन ले लें, चलो उसको छोड़ दें, तो ये क्या बन जाएगा R one square upon three plus R two square upon three, और ये pi H into R square, pi H से पाई एच कैंसिल हो जाएगा, तो आर स्क्वायर इक्वल टू, इनका एलसीएम थ्री ले लें, R one square plus R two square. बेटा जब इधर आर स्क्वायर है तो हमें त्रिज्या निकालनी थी, तो ये आर जो है यानी taking square on both, square root of both side, यानी दोनों पक्षों का वर्गमूल करने पर या वर्गमूल लेने पर, तो taking square root of both sides, तो जब स्क्वायर रूट कर रहे हैं तो ये आर रह जाएगा और ये बन जाएगा R one square plus R two square upon three. बेटा आपको ये प्रूफ करना कहा था इन्होंने, ये कहा था कि सिद्ध कीजिए बेलन के आधार की त्रिज्या R one square plus R two square upon three का होल स्क्वायर रूट होगी। देख लीजिए आप, R one square plus R two square upon three का होल स्क्वायर रूट। क्वेश्चन समझ में आ गया होगा आपको, बिल्कुल सिंपल था, केवल फॉर्मूले हमें लर्न है तो इसमें हमें एक्स्ट्रा कुछ नहीं करना, केवल फॉर्मूले को रखना है और सीधे सीधे आंसर को फाइंड आउट करना है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। देखिए कैप्सूल बना रखा है इसमें कि संलग्न चित्र में दवा का एक कैप्सूल है, उसमें बेलन के आकार का है और जिसके दोनों सिरों पर एक एक अर्धगोला लगा हुआ है। पूरे कैप्सूल की लंबाई चौदह सेंटीमीटर है, चौदह मिलीमीटर है और उसका व्यास पांच मिलीमीटर है।
देखो बच्चों, इसमें क्या होगा कि ये जो इसकी बीच की ऊंचाई दिखाई दी है, ये इसकी जो ये अर्धवृत्त बने हुए हैं इनका व्यास होगा ये, और जो बेलनाकार भाग बचा वो इस रेड लाइन के बीच का बचा। तो हमें बेलनाकार भाग की ऊंचाई निकालनी है, लंबाई क्या दीजिए। अगर हम किसी चीज़ को, जैसे हमारे पास ये होल्डर ही है, पेन होल्डर, अगर हम कहते हैं कि ऐसा नापो तो इसकी लेंथ हो जाती है और इसका ऐसा नापेंगे उसकी ये हाइट बन जाती है। तो हम ये कह रहे हैं कि जो कैप्सूल की कुल लंबाई है वो चौदह मिलीमीटर है और जो व्यास दिया गया है वो पाँच मिलीमीटर है। पाँच मिलीमीटर। तो कैप्सूल की त्रिज्या जो रेडियस होती है वो व्यास बटे दो होती है, तो पाँच बटे दो मिलीमीटर। देखो बच्चों, अब इसमें क्या है कि जो पाँच बटे दो है, हमने पहले बताया था जब अर्धगोला पढ़ाया था कि अर्धगोले की त्रिज्या उसकी ऊंचाई होती है, अर्धगोले की त्रिज्या उसकी ऊंचाई के बराबर होती है। अब इसके अंदर दो सिरे हैं, दोनों अर्धगोलाकार हैं। कैप्सूल की कुल लंबाई बराबर चौदह मिलीमीटर। बेलनाकार भाग, जो इस कैप्सूल का बेलनाकार भाग है यहां तक, इसकी लंबाई निकालेंगे। बेटा लंबाई हो या ऊंचाई हो रिप्रेजेंट करते हैं एच से। चौदह मिलीमीटर टोटल लेंथ है, यहां से यहां तक टोटल लेंथ चौदह मिलीमीटर यानी फोर्टीन मिलीमीटर। फाइव बाई टू ये खत्म और फाइव बाई टू इधर भी लेंथ हो जाएगी, क्योंकि व्यास पाँच था तो त्रिज्या पाँच बटे दो होगी और अर्धगोले की ऊंचाई उसकी त्रिज्या के बराबर है, हमेशा याद रखना। तो माइनस पाँच बटे दो पहला पार्ट, माइनस पाँच बटे दो दूसरा पार्ट। अगर आप इसका एलसीएम टू ले लें तो twenty eight minus five minus five, अब देखिए minus five minus five minus के टेन हो गए, तो twenty eight minus ten upon two, eighteen upon two, it means nine millimetre. तो बेटा ये नाइन मिलीमीटर इसकी लेंथ हो गई जो सिलेंड्रिकल पार्ट है यहां से यहां तक। अब ये पूछा कि पूरे कैप्सूल का पृष्ठ क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए।
तो बेटा इसमें तीन आकृति आ रही हैं, अगर अलग अलग देखो, पहले अर्धगोला यानी कि हेमिस्फीयर, फिर सिलेंडर और फिर अर्धगोला यानी हेमिस्फीयर। तो अब हम जब निकालते हैं कि इसका पृष्ठीय क्षेत्रफल कैप्सूल का, तो यहाँ दो आकृति एक जैसी ही है अर्धगोले के रूप में, एक आकृति बेलन के रूप में है। तो पहले निकालेंगे बेलनाकार भाग का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल, यानी सी एस ए ऑफ सिलेंडर कितना बताया बेटा आप, two pi R H, very good. आपके फॉर्मूले याद हो चुके हैं, इसका मतलब टू पाई आर एच। तो टू पाई की वैल्यू बेटा रखना चाहो भी रख लो, नहीं तो लास्ट में इकट्ठी रख देंगे। पाई रेडियस है फाइव बाई टू और एच एस नाइन, ये ध्यान रखें नाइन मिलीमीटर। तो यहाँ टू से टू कैंसिल आउट हो गया, तो नाइन फाइव जा फोर्टी फाइव पाई। देखिए बेटा मिलीमीटर है तो वर्ग मिलीमीटर। ये हमने सिलेंड्रिकल पार्ट का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात कर लिया। अब हमारे पास टू एंड्स हैं और दोनों सिरे कैसे हैं, अर्ध गोलाकार हैं। तो दोनों का एक साथ निकाल सकते हैं, दोनों अर्धगोलों का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल CSA of two hemisphere, CSA of two hemisphere. देखिए हेमिस्फीयर का जो सीएसए होता है टू पाई आर स्क्वायर, ये एक का होता है, और हमारे पास कितने हैं, टू, तो टू से मल्टीप्लाई कर देंगे। आप जानते हैं कि अगर दो हेमिस्फीयर को जोड़ दिया जाए आपस में तो वह एक बन जाता है स्फीयर, यानी एक गोला बन जाता है। तो ये बन जाएगा four pi R square, four pi pi upon two whole square, five का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव और टू का स्क्वायर फोर, फोर से फोर कैंसिल, ट्वेंटी फाइव ये 25 पाई वर्ग मीटर मिलीमीटर। अब आपको निकालना कैप्सूल का वक्रपृष्ठीय क्षेत्रफल। इसमें भी दो आकृति बताई थी, एक तो बेलनाकार, तो बेलनाकार भाग का पृष्ठीय क्षेत्रफल प्लस इसके दो एंड थे, दोनों कैसे थे, अर्धगोलाकार थे, दोनों अर्धगोलों का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल। देखो बच्चों पहले आया था आपका आंसर 45 पाई, 45 पाई, और अब आया 25 पाई, इन दोनों को ऐड कर देंगे प्लस 25 पाई, दोनों ऐड होकर आ जाएगा 70 पाई। अब देखिए पाई की वैल्यू हम रख सकते हैं आसा-, आसानी से 22/7, 7 से 70 कैंसिल कर दें 100 टाइम्स, तो 220 वर्ग मिलीमीटर। ये इस कैप्सूल का पृष्ठीय क्षेत्रफल है 220 वर्ग मिलीमीटर। समझ में आ गया होगा आपके। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, 12 सेंटीमीटर त्रिज्या के एक बेलनाकार टब, देखिए एक बेलनाकार टब है, ये, ये बेलनाकार टब है, में 20 सेंटीमीटर ऊंचाई तक पानी भरा हुआ है। मान लिया हमें नहीं पता इसकी ऊंचाई कितनी है, ये कह दिया कि यहाँ तक पानी भरा हुआ है, ये इसमें पानी भरा हुआ है इसके अंदर, इसकी ऊंचाई है 20 सेंटीमीटर। लोहे की एक गोलीय गेंद टब में डाल दी जाती है। मान लिया हमने एक गोली इसके अंदर डाल दी लोहे की, और इस प्रकार पानी का स्तर छह दशमलव सात पाँच सेंटीमीटर ऊपर उठ जाता है। यानी कि जो पानी इस लेवल पे था ये यहाँ से यहाँ तक बढ़ गया। ये जो ऊपर उठा ये केवल 6.75 सेंटीमीटर। तो गेंद की त्रिज्या ज्ञात कीजिए। अब ये जो गेंद है अगर छोटी होगी तो पानी कम उठेगा और गेंद बहुत बड़ी होगी तो पानी ज़्यादा उठेगा। तो अब ये पानी पहले कितना था इससे हमें कोई मतलब नहीं है, हमें देख रहे हैं पानी कितनी ऊंचाई तक ऊपर उठा। और इस टब की जो त्रिज्या वो दे रखी है बारह सेंटीमीटर, यहाँ से यहाँ तक ये ट्वेल्व सेंटीमीटर यानी बारह सेंटीमीटर दे रखी है। ऐसे ये नीचे ही बारह है यहाँ से यहाँ तक। बेलनाकार टब की त्रिज्या आर बराबर बारह सेंटीमीटर। जो ऊपर उठे पानी का स्तर है वह है छह पॉइंट सात पाँच सेंटीमीटर। जो लेवल है यानी कि इसकी ऊंचाई कितनी है पानी उठेगी सिक्स पॉइंट सेवन फाइव सेंटीमीटर। अब ये पानी कब उठेगा? जब इसके अंदर कोई हम गोले गेंद डालते हैं। तो पहले तो लिख लें ऊपर उठे पानी का आयतन, यानी जो बेलनाकार टब के हिसाब से चलोगे तो आकृति जो भी होगी उसी आकृति में पानी भी ऊपर उठेगा। तो ऊपर उठे पानी का आयतन pi r square h, pi r की वैल्यू ट्वेल्व, तो ट्वेल्व का whole square into six point seven five. अब देखिए ये आयतन है तो आयतन का फॉर्मूला हो जाएगा, मात्रा हो जाएगा घन सेंटीमीटर, यूनिट सेंटीमीटर में थी तो आयतन घन सेंटीमीटर। अब इसको हम अभी सोल्ड नहीं कर रहे, यहीं छोड़ देते हैं, क्योंकि ये जो पानी उठा ये गेंद डालने के बाद उठा। तो माना गोलीय गेंद की त्रिज्या बराबर आर सेंटीमीटर, क्योंकि यूनिट सेंटीमीटर में है तो हमने गेंद की त्रिज्या को भी सेंटीमीटर मान लिया है।
गोलीय गेंद का आयतन। अब देखिए जो गोलीय गेंद है उसका आयतन क्या होगा, जो गोले का आयतन है वही four upon three pi, radius R है तो आर क्यूब, मात्रक घन सेंटीमीटर। क्योंकि गेंद को पानी में डुबो दिया इसलिए पानी ऊपर उठ रहा है, तो ये जो गोलीय गेंद का आयतन होगा ये ऊपर उठे पानी के आयतन के बराबर होगा। प्रश्नानुसार गोलीय गेंद का आयतन बराबर ऊपर उठे पानी का आयतन। ये ध्यान रखना बेटा इस तरीके से कि जब कोई वस्तु डुबोगे तभी पानी ऊपर उठेगा। तो इसका आयतन हो गया four upon three pi R cube, और इधर आपका आया था पाई ट्वेल्व का स्क्वायर था तो ट्वेल्व को टू टाइम्स लिखो, twelve into twelve into six point seven five. हमें बेटा आर निकालना है तो ये पाई से तो पाई को कैंसिल आउट कर देंगे, तो आर क्यूब इक्वल टू ये थ्री मल्टीप्लाई में आ जाएगा इधर, three into twelve into twelve into six point seven five, और ये फोर मल्टीप्लाई में था डिवाइड में आ जाएगा। इस पॉइंट को रिमूव कर दें, पॉइंट से अगर टू प्लेस है तो हंड्रेड आ जाएगा, चार से काट दें इसको पहले, सॉरी चार तिया बारह, पच्चीस से काट दें, पच्चीस चौका सौ, पच्चीस दूनी पचास, सत्रह बचे एक सौ पचहत्तर, पच्चीस सत्ते एक सौ पचहत्तर, और चार तिया बारह। आप यह देख रहे हैं कि R cube equal to three into three into three into twenty seven. अगर हम इस ट्वेंटी सेवन के फैक्टर्स करें तो ये बन जाएगा three into three into three, तो ये थ्री का क्यूब और ये भी थ्री का क्यूब। तो जब हम देखते हैं कि ये थ्री का क्यूब है, ये भी थ्री का क्यूब है, तो three into three whole cube, it means nine का होल क्यूब। जब इसका बेस आर है, आर की पावर थ्री है, इधर नाइन की पावर थ्री है, तो ये आर इक्वल टू नाइन हो जाएगा। Taking cube root on both sides, यानी दोनों पक्षों का घनमूल लेने पर आर इक्वल टू नाइन। तो अतः गोलीय गेंद की त्रिज्या बराबर 9 सेंटीमीटर। ये बेटा इसका आंसर है 9 सेंटीमीटर। समझ में आ गया होगा आपके। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखो बेटा, डिफरेंट टाइप का क्वेश्चन है ये भी। एक कलमदान घनाभ के आकार की एक लकड़ी से बना है। तो जब घनाभ के आकार की लकड़ी है नीचे तो उसकी लंबाई भी दी गई है, ये जो विमाई है इसमें एक लंबाई है, चौड़ाई है और इसकी ऊंचाई है। तो पहले घनाभ के बारे में बात करेंगे। घनाभ की लंबाई यानी एल इक्वल टू, घनाभ की चौड़ाई यानी breadth equal to B equal to, घनाभ की ऊंचाई यानी हाइट एच इक्वल टू। ये 15 सेंटीमीटर है, ये 10 सेंटीमीटर है और ये आपकी 3.5 सेंटीमीटर। इसके अंदर चार गड्ढे बन रहे हैं। इन चारों गड्ढों के अंदर हमें इस आकृति को, जो हमारी शंक्वाकार आकृति है ये वाली, तो इस तरीके से गड्ढे बने हुए हैं ये कि इनका ऊपरी सिरा तो ये है और अंदर ये इस तरीके से बने हुए हैं शंक्वाकार, जिससे ये पेन होल्डर इसके अंदर सीधा इस तरीके चला जाए। तो प्रत्येक गड्ढे की त्रिज्या 0.5 सेंटीमीटर है और गहराई 1.4 सेंटीमीटर है। तो पूरे कलमदान में लकड़ी का आयतन ज्ञात कीजिए। तो देखिए पहले तो देखो घनाभ में कितनी लकड़ी लगी, घनाभ का आयतन निकाल लीजिए पहले। क्या फॉर्मूला था घनाभ के आयतन का? लंबाई यानी एल गुना चौड़ाई गुना ऊंचाई, L into B into H. Length कितनी है 15, ब्रेथ है 10 और हाइट है 3.5। इस पॉइंट को रिमूव कर दीजिए यहाँ से, अपॉन में 10, ये कैंसिल हो गया, तो 15 इंटू थर्टी फाइव ये हो गया आपका घन सेंटीमीटर। अब ये कह रहा है कि जो गड्ढा है, बेटा ध्यान रखना, गड्ढा जो बन रहा है ये शंक्वाकार है और चार गड्ढे हैं, 1 2 3 4। तो हमें पहले एक गड्ढे के बारे में बात करनी है।
इसकी त्रिज्या दी है 0.5 सेंटीमीटर, 0.5 सेंटीमीटर, इसका मतलब हो गया एक बटे दो सेंटीमीटर। पॉइंट हटा देंगे, दस आ जाएगा बटे में, तो पाँच एक पाँच, पाँच दूनी दस। और जो गहराई दी है एक पॉइंट चार सेंटीमीटर, ये आ गया बेटा। अब ये शंक्वाकार गड्ढा है, उसका आयतन निकालना है पहले। प्रत्येक प्रत्येक शंक्वाकार गड्ढे का आयतन, क्योंकि ये शंक्वाकार है तो one by three pi R square H. अब पाई की वैल्यू बाईस बटे सात, आर की value one by two into one by two whole square है, तो दो बार लिख देंगे। एच को चौदह बटे दस, देखिए सात दूनी चौदह, दो से दो काट दें, ग्यारह दूनी बाईस, तो ऊपर हो गया आपका ग्यारह और नीचे हो गया केवल तीस। हमारे पास चार गड्ढे हैं, तो चार से गुना कर देंगे, चार गुना ग्यारह बटे तीस, दो दूनी चार, पंद्रह दूनी तीस, तो बाईस बटे पंद्रह आ गए घन सेंटीमीटर। अब ये क्या पूछा देखो कि पूरे कलमदान में लकड़ी का आयतन ज्ञात कीजिए। ये जो पेन होल्डर है पूरा बना रखा है, तो ये घनाभ का आयतन माइनस चारों गड्ढों का कुल आयतन। ठीक है, 525 पहले आया था घनाभ का आयतन माइनस बाईस बटे पंद्रह, बाईस को पंद्रह से भाग कर लें, पंद्रह कम पंद्रह, पंद्रह बचे सात, पॉइंट लगा के जीरो, पंद्रह चौका साठ, दस, पॉइंट लगा के जीरो, पंद्रह छः का नब्बे। तो बेटा इस बार चलता रहेगा ऐसी ये। तो one point four six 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 और इसे अप्रोक्सीमेटली लिख लेंगे वन पॉइंट फोर सेवन। इसको लेस करते हैं फाइव ट्वेंटी फाइव में से, तो फिर फाइव थ्री हो गया, फोर माइनस वन थ्री, तो five hundred twenty three point five three. इसमें जो लकड़ी लगी वो पाँच सौ तेईस दशमलव पाँच तीन घन सेंटीमीटर लगी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। व्यास बारह सेंटीमीटर और ऊंचाई पंद्रह सेंटीमीटर वाले एक लंबवृत्तीय बेलन के आकार का बर्तन है जो आइसक्रीम से पूरा भरा हुआ है। तो इसका मतलब क्या है कि एक बेलनाकार बर्तन है ये, इसका व्यास दिया गया है बारह, एक सिरे से दूसरे सिरे तक बारह सेंटीमीटर, ऊंचाई दी गई है पंद्रह सेंटीमीटर। इस आइसक्रीम को बारह सेंटीमीटर ऊंचाई और छह सेंटीमीटर व्यास वाले शंकुओं में भरा जाना है। इसके अंदर जो टोटल आइसक्रीम भरी हुई है उसे कैसे कन्वर्ट करना है, देखो पहले एक शंकु बनाना है ये, इसका व्यास है छह सेंटीमीटर और इसकी ऊंचाई है बारह सेंटीमीटर, और जिनका ऊपरी भाग यानी ऊपरी सिरा एक अर्धगोलाकार भी होगा, ये भी ध्यान रखें कि इसके ऊपर एक आइसक्रीम के एक हेमिस्फेरिकल लेयर और लगा दी जाती है इस तरीके से, जिसे आप कीप बोलते हैं, सॉफ्टी बोलते हैं, कि पहले तो वो इस कोन के अंदर भर देगा आइसक्रीम को और फिर ऊपर से एक अर्धगोलाकार इसके ऊपर आकृति की आइसक्रीम और लगा देगा। तो उन शंकुओं की संख्या ज्ञात कीजिए जो इस आइसक्रीम से भरे जा सकते हैं, यानी कि ऐसी स्थिति कितने शंकुओं में आ सकती है, इसके अंदर जो आइसक्रीम भरी हुई है इसे खाली करनी है हमें पूरी आइसक्रीम भरी हुई को। ये पूरा डिब्बा आइसक्रीम से भरा हुआ है बेटा, ध्यान रखें।
इस आइसक्रीम को ऐसे ऐसे ही हमें बहुत सारे शंकु बनाने हैं, तो कितने बनेंगे ये बताना है। तो पहले हम देखते हैं बेलनाकार आकार का जो बर्तन है, इसका व्यास दिया गया बेटा 12 सेंटीमीटर। तो बेलनाकार बर्तन की त्रिज्या आर बराबर व्यास बटे दो, छह सेंटीमीटर। ऊंचाई दी गई है ये 15 सेंटीमीटर दी गई है। तो बेटा जैसी आकृति बर्तन की होगी तो उस आकृति के आयतन के बराबर ही उसके अंदर आइसक्रीम होगी। तो बेलनाकार बर्तन में आइसक्रीम की मात्रा या आइसक्रीम का आयतन, तो ये होगा बेलनाकार बर्तन का आयतन। अब बेलनाकार बर्तन है तो फॉर्मूला आपको पता ही है, yes yes very good, pi r square h, pi r square h. देखो बच्चों एक चीज का और ध्यान रखें हमेशा कि आपने बेलन पढ़ा, बेलन का आयतन पढ़ा था पाई आर स्क्वायर एच, आपने शंकु पढ़ा एक बटे तीन पाई आर स्क्वायर एच, आपने गोला पढ़ा four upon three pi r cube, आपने अर्धगोला पढ़ा two upon three pi r cube. तो हम देखते हैं कि इन चारों आकृतियों में जब हम आयतन निकालते हैं तो पाई हर जगह आता है। तो यहाँ पे हम देख रहे हैं कि तीन आकृति हमारे पास आ रही है, एक बेलनाकार तो हमने लिख दिया पाई आर स्क्वायर एच। जब सॉफ्टी बनाई या हमने जो आइसक्रीम को शिफ्ट किया शंकु आकार में, तो उसके अंदर शंकु भी है, उसके ऊपर से एक अर्धगोला भी है, तो वहाँ भी पाई आएगा दोनों में, तो इसलिए हम पाई की वैल्यू भी नहीं रखेंगे। तो पाई आर की वैल्यू सिक्स और एच की वैल्यू फिफ्टीन, तो पाई गुना छत्तीस गुना पंद्रह, पंद्रह छिका नब्बे नौ, पंद्रह तीन पैंतालीस नौ चौवन, तो बेटा पाँच सौ चालीस पाई घन सेंटीमीटर। ये जो बेलनाकार बर्तन है इसके अंदर 540 घन सेंटीमीटर आइसक्रीम भरी हुई है। अब उस आइसक्रीम को कैसे कन्वर्ट करना है हमें, देखो जिसका ऊपरी से अर्धगोलाकार है, आइसक्रीम को 12 सेंटीमीटर ऊंचाई और व्यास है 6 सेंटीमीटर, तो व्यास 6 सेंटीमीटर है तो ये छः बटे दो जाएगा और ये 12 सेंटीमीटर है। तो बेटा जब शंकु के ऊपर अर्धगोला रखा गया है तो अर्धगोले की त्रिज्या भी शंकु के त्रिज्या के बराबर होगी। तो शंक्वाकार भाग का आयतन, हाँ वेरी गुड, अब आपके फॉर्मूले बिल्कुल लर्न, इसका मतलब ये है one upon three pi r square h. तो वन बाई थ्री पाई का मान यहाँ भी मत रखें, पाई की वैल्यू ना रखें यहाँ, आर थ्री है और दो बार तो थ्री इंटू थ्री एच है ट्वेल्व, थ्री से थ्री कैंसिल, तो थर्टी सिक्स पाई घन सेंटीमीटर। अब बचा बेटा केवल आपके पास अर्धगोला, जो अर्धगोला है उसकी त्रिज्या आर बराबर छः बटे दो, व्यास वही छः था तो तीन सेंटीमीटर। अर्धगोले का आयतन दो बटे तीन पाई आर क्यूब, तो दो बटे तीन पाई आर को तीन बार लिखेंगे तो तीन गुना तीन गुना तीन, तीन से तीन कट गया, अभी वह तीन तीन नौ, नौ दूनी अट्ठारह पाई घन सेंटीमीटर। अब आप ये देख रहे हैं कि छत्तीस पाई घन सेंटीमीटर और ये अट्ठारह पाई घन सेंटीमीटर, ये दो वैल्यू हमारे पास प्राप्त होती हैं। ये दोनों एक ही आइसक्रीम के पार्ट हैं, नीचे वाला पार्ट शंक्वाकार है, ऊपर का अर्धगोलाकार है। तो एक आइसक्रीम का कुल आयतन, जो शंक्वाकार भाग है इसमें, तो बेटा छत्तीस पाई प्लस अट्ठारह पाई, यानी शंक्वाकार भाग और प्लस अर्धगोलाकार भाग, यहाँ लिखना कुल आयतन।
तो चौवन पाई घन सेंटीमीटर। ये पूछा कितने शंकुओं की आवश्यकता पड़ेगी। देखो लास्ट में क्या पूछा था, उन शंकुओं की संख्या ज्ञात कीजिए जो इस आइसक्रीम में भरे जा सकते हैं। यानी आइसक्रीम का कुल आयतन 540 पाई और एक आइसक्रीम का कुल आयतन जो शंक्वाकार आकृति में थी चौवन पाई। ये कैंसिल, दस बार ये कट गया, तो आपको दस शंक्वाकार यानी जो शंकु है उनकी आवश्यकता पड़ेगी, वो कुल शंकु होंगे दस। तो उस टोटल आइसक्रीम को दस शंकुओं में हम भर सकते हैं। आपके क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। देखो बच्चों, ये Vidya Prakashan Mandir आपको फ्री ऑफ कॉस्ट पढ़ा रहा है और आशा करते हैं कि आप इन क्वेश्चनों को अच्छी तरीके से प्रैक्टिस करते रहें। हमें पूर्ण विश्वास है कि अगर आप इन क्वेश्चनों को लगातार प्रैक्टिस करते रहेंगे तो आप जीवन में ऊंचाई पर पहुंचेंगे और अपने सफल होंगे। धन्यवाद। Happy learning, take care.